Hello, seventh standard, subject English grammar, assignment five, modal auxiliaries three. Previous video में हमने मॉडल ऑक्सिलरीज के फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट समझ लिए थे। आज हम करेंगे उसका third part, modal auxiliaries three. Grammar book में हमारा जो एक्सप्लेनेशन है वो इधर तक दिया गया है, तो इसका हम थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेनेशन समझते जा रहे हैं। अभी हम समझेंगे इधर तक, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. पहले लिखा हुआ है let's let us now study two more auxiliaries, यानी कि पहले जो हम कुछ मॉडल ऑक्सिलरीज समझ चुके हैं, अभी हम और नए दो ऑक्सिलरीज समझने वाले हैं आज। और वो है, एक पहला है नीड। आप जानते ही हो नीड क्या है, एक वर्ब है ना नीड। नीड मीन्स क्या, एक ज़रूरत है ना। आई नीड योर हेल्प, मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, उस सेंस में होता है ना नीड का यूज़। तो ऐसा ही है, इधर देखें, as a regular verb it means to require. अब नीड जो है उसका मीनिंग क्या होता है, टू रिक्वायर, यानी कि ज़रूरत होना चाहिए उस सेंस से। And behave like any other principal verb, और ये नीड जो है वो चाहिए के सेंस में, टू रिक्वायर के सेंस में, और ये एक खुद एक प्रिंसिपल वर्ब भी है, जैसे कि प्ले एक वर्ब है ना, प्ले, गो, ईट, वो सारे उस तरीके से ये नीड भी एक वर्ब है, और उसका मीनिंग क्या होता है, टू रिक्वायर, यानी कि चाहिए उस सेंस में। अब उसी के कुछ एग्जाम्पल्स इधर नीचे दिए गए हैं। I need one more person to help me, है ना, मुझे हेल्प करने के लिए और एक पर्सन की ज़रूरत है। अब इसमें नीड आया, खुद को मुझे हेल्प करने के लिए और एक पर्सन की ज़रूरत है। I need one more person to help me, उसमें ज़रूरत आया ना, इसलिए नीड है। फिर second, she does not need my help any more, अब वो आगे, अब वो और आगे मेरी हेल्प नहीं चाहती है, नहीं चाहती, देखा, नहीं चाहती, अब इसमें भी चाहती है। फिर third, do you need any more books, क्या तुम्हें और कोई नई और कोई बुक्स चाहिए। डू यू नीड, तुम्हें चाहिए, एनी मोर बुक्स, और कोई भी बुक्स, तो इसमें भी आए ना।
फिर fourth, he needed your support, तो उससे तुम्हारा सपोर्ट चाहिए था, है चाहिए। नीड का मीनिंग क्या हुआ? चाहिए। अब इधर नीचे लिखा हुआ है as an auxiliary it is generally used in the interrogative and the negative. अब क्या लिखा है इधर? ऑक्सिलरी वर्ब के तौर पर नीड जो है वो ज़्यादातर इंट्रोगेटिव और नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और नेगेटिव में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। इन द इंट्रोगेटिव यानी कि क्वेश्चन वाले जो सेंटेंस होंगे कि जि-, जिसके पीछे क्वेश्चन मार्क होगा, ऐसे सेंटेंस में नीड जो है वो कैसे काम करेगा? It implies necessity और कंपल्सन, यानी कि एकदम नेसेसिटी दिखाएगा उसमें, एकदम ज़रूरत है उस तरीके से, या तो फिर कंपल्सन या कंपलसरी उस हिसाब से अगर क्वेश-, लास्ट में क्वेश्चन मार्क हो, इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट हो, तो उसमें नीड का इस तरीके से यूज होगा। उसका एक एग्जाम्पल भी दिया है, need I report this matter to the police. अब इसमें आपने देखा ना कि लास्ट में क्या है, इधर क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क है और आगे क्या दिया है, नीड। तो इस तरीके से अगर नीड क्वेश्चन वाले में अगर नीड आगे आता है, इसका मतलब ये है कि ये कंपल्सन जैसा सेंस, अ, सूचित करता है। अब आगे और लिखा है, is it necessary for me to report this matter to the police, यानी कि ये मेरे लिए ज़रूरी है। Is it necessary for me, ये मेरे लिए नेसेसरी है, ज़रूरी है कि मैं इस मैटर के बारे में पुलिस को रिपोर्ट दूं। अब आगे, in the negative it implies absence of negative necessity. अब नेगेटिव सेट, नेगेटिव होगा जब स्टेटमेंट, तब उसमें क्या होगा, नेसेसिटी एब्सेंस होगा, है ना, नहीं चाहिए उस हिसाब से। तो नीड not या तो फिर नीडंट, है ना, could not तो कुडंट, उस तरीके से नीड not तो नीड not भी चलेगा और नीडंट भी चलेगा। एग्जाम्पल दिया है, you must complete your homework, तुम्हें अपना होमवर्क कंप्लीट करना ही है, but not need complete it today, पर वो आज ही कंप्लीट करने की जरूरत नहीं है। तो इसमें नीड not आया, उसका मीनिंग क्या हुआ, एब्सेंस ऑफ नेसेसिटी, है ना। कम-, वर्क तो कंप्लीट करना ही है, पर वह वर्क आज ही कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है उस सेंस में। There is no necessity for you to complete it today. इसका मतलब हुआ कि वो वर्क जो है वो तुम्हें आज ही कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सेंटेंस कैसा हुआ? ज़रूरत नहीं है तो नेगेटिव सेंटेंस हुआ ना। तो नीड not भी यूज़ कर सकते हो और नीडंट भी यूज़ कर सकते हो। As an auxiliary need has no S और ED forms and is used with an infinitive without to only in interrogative and negative sentences. अब इसमें कहा है कि जैसे हम अदर वर्ब्स में ऐसे गो तो उसके पीछे गोस या तो फिर प्ले है ना, प्ले तो उसके पीछे ईडी लगाते हैं ना ऐसे, जैसे गोस गो मेन वर्ब है उसके पीछे क्या है ईएस, प्ले मेन वर्ब है उसके पीछे क्या लगा है पास्ट फॉर्म ईडी। तो उस हिसाब से नीड है उसके पीछे नीड्स ऐसे एस नहीं लगेगा, फिर नीडेड ऐसे ईडी भी नहीं लगेगा, वो बता रहे हैं। तो हम ये ध्यान में रखेंगे कि जैसे दूसरे वर्ब के पीछे लास्ट में ई एस ई डी लगते हैं तो वैसे ही नीड में एस और ई डी हमको नहीं लगाना है। फिर अब हम सीखेंगे वुड के बारे में। तो नीड का थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, नीड का नेगेटिव फॉर्म क्या होगा, नीड not या तो फिर नीडंट। नीड का मीनिंग टू रिक्वायर और नीड खुद एक वर्ब है। जब भी नीड क्वेश्चन मार्क के पहले अगर लगाया जाता है तो उसका, उसको किस सेंस में लेना है कि वो एकदम नेसेसिटी और कंपल्सन है। सेकंड वुड, उसमें हम अब क्या देखेंगे, Would as an auxiliary combines with the verb like to convey the sense of choice or preference in the following sentence. अब इसमें जो कहा है वो है जैसे नीड जो है वो चाहिए, ज़रूरत है, उस सेंस की बात जब आती है तब हम नीड यूज़ करते हैं। वैसे ही जब हम ऐसा बोलेंगे कि मैं, अ, I like to talk to you, है ना, इस सेंस को, इस, अ, ये जो स्टेटमेंट है I like, like to talk to you, यानी कि मैं तुमसे बात करना पसंद करूँगा, तो ये पसंद करूँगा ये क्या है, लाइक। तो इस तरीके का जब सेंस आएगा कि I like to talk to you, मैं तुमसे बात करना पसंद करूँगा, तब वुड का यूज होगा, ठीक है।
और जब चॉइस की बात आती है, है ना, जैसे कि हम कहें कि आप टी प्रीफर करोगे या कॉफ़ी, आप मीठा पसंद करोगे या आ, नहीं मीठा हो वैसा, आप तीखा पसंद करोगे या थोड़ा कम तीखा, उस तरीके से अगर चॉइस की बात आती है तब भी। और जैसे कि मैंने एक पहला एक एग्जांपल दिया, I would like to talk to you, उस तरीके की अगर बात आती है तो वुड का यूज़ करेंगे। अब उसके कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, जैसे कि इधर फर्स्ट है she would like to talk to you, समझ गए, she would like to talk to you, उसे तुमसे बात करना अच्छा लगेगा उस सेंस से। फिर सेकंड है या वो तुमसे बात करे तो वो उसको अच्छा लगेगा। What would you like to buy, cabbage और ब्रिंजल्स, तुम क्या खरीदना चाहोगे, कैबेज या तो ब्रिंजल। ऐसे ये चॉइस की बात हुई ना, कैबेज और ब्रिंजल। अब इस दो तरीके के एग्जाम्पल में जो हमको दिखाया गया है, अगर उस तरीके का सेंस सेंटेंस में आता है तो हमको क्या यूज़ करना है, वुड। एकदम सिंपल एक्सरसाइज है। और, और एक्सरसाइज में जहाँ पर भी ब्लैंक है उधर ब्रैकेट में लिखा ही हुआ है। तीनों मॉडल ऑक्सिलरीज में, modal auxiliaries three, four and five, तीनों में ब्लैंक के बाद में लास्ट में ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि इस, ये जो स्टेटमेंट है उसमें ये वाला सेंस है, तो आपको उस सेंस के हिसाब से आंसर लिखने हैं। तो ये इजी ही रहेगा, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, अटेंटिव रहना है। फिर B, in the beginning of an interrogative sentence it conveys the sense of a polite request as in the following sentence. अब इसके लिए हम पहले एग्जाम्पल देखें, और एग्जाम्पल में ये कहा है कि would you mind passing the curry, यानी कि ऐसे अगर क्वेश्चन मार्क हो और आगे वुड का यूज किया गया हो तो वो क्या है, एक पोलाइट रिक्वेस्ट के तौर पे आएगा। समझ गए? In the beginning of an interrogative sentence, ये क्वेश्चन मार्क वाले जो सेंटेंस हो गए, अगर उसमें वुड पहले ही बिगनिंग में ही आ गया तो वो क्या होगा, वो एक पोलाइट रिक्वेस्ट कन्वे करेगा सेंटेंस में। ठीक है, फर्स्ट वाला देख लिया, अब देखते हैं ये सेकंड वाला। Would you carry this message to your father, क्या तुम अपने पिता तक यह मैसेज पहुंचा दोगे? समझ में आ रहा है, क्वेश्चन मार्क है और वुड पहले है, यानी कि एक पोलाइट रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट कर रहे हैं विनम्रता से, पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि क्या तुम अपने फादर तक यह मैसेज पहुंचा दोगे। फिर उसके बाद है सी वाला, वुड रेदर। अब would rather combined with a verb conveys the sense of, अब इधर सेंटेंस में कौन सा सेंस आएगा वो बता रहे हैं कि प्रेफरेंस।
और priority as in the following sentence. अब वुड रेदर शॉर्ट में समझ लो, वुड वुड रेदर जो है वो वहाँ पर यूज़ होगा कि जैसे कि मैं तुमसे कहूँ कि ये खाने से तो अच्छा है कि मैंने ये खाया होता, या इसे खाने से अच्छा है कि मैं ये खाऊं। अब ये बोलते हैं ना इससे अच्छा तो, है ना, तुमसे बात करने से तो अच्छा है कि मैं चुप रहूं। तो ये जब अच्छा है तो ये जो हम बोलते हैं ना इससे अच्छा तो मैं ये करूं, तो ये इससे अच्छा उस तरीके का जब सेंस आता है, तो प्रेफरेंस दिया ना हमने, इससे अच्छा तो मैं ये करूं, है ना, तो इस तरीके के सेंस में होगा वुड रेदर यूज। जैसे कि पहला एक एग्जांपल है, he would rather starve than beg. भीख मांगने, बेग यानी कि भीख मांगना, तो भीख मांगने से तो अच्छा है कि मैं भूखा ही रहूं, है ना। समझ में आया? He would rather starve than beg, than rather than, भीख मांगने से तो अच्छा है कि मैं भूखा ही रहूं। फिर सेकंड है I would rather borrow money to help you. तो ये थी हमारी एक्सरसाइज नीड वुड, और वुड में वुड रेदर। तो ये आप एक दो बार रीड कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। Okay, thank you students.